हाई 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 आए हाई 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 ostr a करने वाली हूँ सांस क्रीम सांस क्रीम के बारे में रिवेव करने वाले हूँ आज ओके यह है एवस गुद्स का ऐलोवेरा संसक्रीम lure SPF50 यह देखो साथ यहां पर है एलोवेरा और यहां पर है ट्वेंटी नाइन्स ग्राम्स इसका पेकेजिंग कुछ इस तरह कहें संस्क्रीम एपलाइ करने से 15 टू 20 मिनिट के बाद ही आपको ख़र से बाहर निकलना सही है और इसका पेकेजिंग कुछ इस तरह कहें और यहां पर एक यह है इसका कांसिस्टेंसी आगर आपको एलोवेरा सूट नहीं करता है तो ऐसे ही एल्प्स गुद्नेस पर बहुत सारे प्रोडाग है सांच क्रीम के बाड़े में मैं आपको डेढ़ हूंगी दिस्किप्शन में अगर आप कोई और भी ट्राइ करना साथे हो तो ट्राइ कर सकते हो यहाँ पर कोई भी केमिकल नहीं है और यह नेच्टरेल है 100% नेच्टरेल एन प्योर है और कौन साइस किन टाइप का इसके बाड़े में यहाँ पर कोई भी मेंशन नहीं किया गया है मैं इसका कांसिस्टेंची आपको दिखाती हूँ यह देखो और इसका प्राइस था रूपीज 165 रूपीज हाँ ठीक है 165 रूपीज में इतना सड़ा ठीक है बाद ओके ओके है मैं यूज करके फिदिखाती हूँ आपको आपको सांस्क्रीम ज्यादा लगाना सही है ऐसे भर भर के इतना भी भर भर के नहीं है अगर आप 30 SPF या 50 SPF का यूज कर रहे हो तो और भी ज्यादा यूज लगाना सही है फेस पर तो मैं 50 का यूज कर रही हो तो इतना ही कफी है सांस्क्रीम एप्लाइ करने के बाद आपको 15-20 मिनिट्स तक बाहर नहीं निकलना चाहिए नेक पर भी एप्लाइ करना चाहिए ऐसे तो मैं बाहर नहीं निकलती हूँ फिर भी मैं यूज करती हूँ एक क्या है यूज करने के बाद मेरा फेस देखो वाइट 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 शा हो गया ग्लोइंग कर रही है मेरा एवर। इहां पर में यूस नहीं किया तो यह पर मेरा iskin देखो यह एलो यहां दिख रहा है और उस और मेरे इस यह रखुग करें ठेलų ऐसंद यहां पर यह वाइड इस सब्सक्राइब छोगी सब्सक्रेंभ चटन छोड़ DieselîOLO और लगाते ही इसकिन में अच्छे से एब्जॉब हो गया यह देखो और यहाँ पर है एलोवेरा जज़वा केस्टर और आमंद ऐसे ही बहुत सारे इंग्रीडियन्द हैं तो आप यूज कर सकते हो यूज करना साहते हो तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक किजिए, शेयर किजिए, सब्सक्राइब किजिए और आपके सारे रिलेटिफ और फ्रेंज के साथ जरूर शेयर करना मैं मिलती हूँ आगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई and देख क्यार